हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में हम बात करेंगे परीक्षाधाम पब्लिकेशन की MPGK से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की बुक में मध्य प्रदेश में उद्योग से संबंधित प्रश्नों की। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न क्रमांक एक से। दोस्तों, मध्य प्रदेश में वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए इंदौर में, जिसकी स्थापना 1955 में की गई। औद्योगिक केंद्र बानमौर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option number A Morena. Madhya Pradesh का पहला सीमेंट उद्योग बानमौर मुरैना में 1922-23 में स्थापित किया गया। निर्यात उत्कृष्ट शहर में मध्य प्रदेश के कौन से दो शहर शामिल हैं? तो दोस्तों, देवास एवं इंदौर को निर्यात उत्कृष्ट शहर में शामिल किया गया है। देवास फार्मास्यूटिकल तथा इंदौर सोया उत्पाद के लिए इस कैटेगरी में शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश राज्य उद्योग निगम का मुख्यालय भोपाल, ऑप्शन नंबर बी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर अर्थात गांधी जी के जन्म से 100 साल बाद की गई थी। यह निगम सहकारी एवं संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों को आर्थिक सहायता प्रदान करता है। प्रश्न क्रमांक पाँच, मध्य प्रदेश के किस जिले में रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना स्थित है? ऑप्शन नंबर ए सीहोर जिले में। यहाँ पर कंक्रीट एवं सागौन से रेलवे स्लीपर का निर्माण किया जाता है। अब बात करते हैं प्रश्न क्रमांक छः की। मंडीदीप औद्योगिक क्षेत्र किस जिले में स्थित है? दोस्तों, रायसेन जिले में स्थित है। मंडीदीप में ऑप्टिकल फाइबर ट्रैक्टर बनाने का कारखाना एवं हिंदुस्तान इलेक्ट्रोग्रेफाइट का कारखाना स्थित है। मध्य प्रदेश में करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है? ऑप्शन नंबर ए देवास में स्थित है एवं इसकी स्थापना 1974-75 में हुई और यहाँ पर 10 रुपए की नोट को छोड़कर बाकी सभी नोट का प्रिंटिंग किया जाता है। मध्य प्रदेश में नोट छापने का कारखाना देवास में है। मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना 1961 में हुई थी। इसकी स्थापना की एग्जैक्ट डेट 28 दिसंबर 1961 एवं यह निगम लघु उद्योग इकाइयों के उत्पादों के लिए कच्चा माल की आपूर्ति एवं उनकी विपणन या मार्केटिंग में सहायक है। मध्य प्रदेश में औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण क्या है? वित्त का अभाव भी है, शक्ति या ऊर्जा का अभाव भी है, कच्चे माल का अभाव भी है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। इसके अलावा यहाँ पर कृषि पर निर्भरता बहुत ज़्यादा है, निवेश की बहुत ज़्यादा कमी है।
प्रश्न क्रमांक 11, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था कैसी है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए कृषि प्रधान है। मध्य प्रदेश को हम कृषि प्रधान राज्य भी कहते हैं। MP incubation and startup policy कब शुरू की गई? ऑप्शन नंबर डी 2016 में। भारत सरकार के स्टार्टअप इंडिया फ्लैगशिप कार्यक्रम के तहत मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अपने राज्य में नई उद्यमशीलता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए, दोस्तों उद्यमशीलता मतलब इनोवेशन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इस योजना की शुरुआत की गई। प्रश्न क्रमांक 13, रिलायंस समूह को मध्य प्रदेश के कोल बेड मीथेन के भंडार सुहागपुर शहडोल जिले से प्राप्त हुए हैं। मध्य प्रदेश राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम कब पारित हुआ? 2005 में पारित हुआ। इसका उद्देश्य था राज्य सरकार में वित्तीय अनुशासन को बनाए रखना, और यहाँ पर वित्तीय अनुशासन का अर्थ है राजकोषीय एवं राजस्व घाटे को कम करना। इस अधिनियम का संशोधन वर्ष 2017 में किया गया एवं इसका नाम बदलकर मध्य प्रदेश राजकोषीय बजट उत्तरदायित्व राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन संशोधन अधिनियम 2017 कर दिया गया। प्रश्न क्रमांक 15, वीना तेल रिफाइनरी मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? ऑप्शन नंबर सी सागर जिले में आगासौद गांव में, बीना के समीप है यह, वहां स्थित है एवं इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम निगम लिमिटेड या भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन द्वारा ओमान की सहायता से की गई थी। दोस्तों वर्तमान में ओमान की हिस्सेदारी इसमें से ख़त्म कर दी गई है। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी होशंगाबाद में अभिनव प्रकार का बॉटलिंग प्लांट स्थापित करने वाली है? तो दोस्तों option number B Coca Cola. Hoshangabad जिले में Hindustan Coca Cola beverages limited company द्वारा 2017 में 750 करोड़ का बॉटलिंग प्लांट स्थापित किया गया है। प्रश्न क्रमांक 17, किस जिले को सूती वस्त्र की राजधानी कहते हैं? We all know very well, Indore जिले को हम सूती वस्त्र की राजधानी कहते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश में इंदौर को सर्वाधिक वस्त्र उत्पादन के कारण हम सूती वस्त्रों की राजधानी, मध्य प्रदेश का मैनचेस्टर, मिनी बॉम्बे कहते हैं। वहीं भारत में अहमदाबाद को हम भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, कानपुर को हम उत्तर भारत का एवं कोयम्बटूर को हम दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। निम्नलिखित जिलों में से कौन से जिले में चिर से दरिया बनाई जाती हैं? दोस्तों सतना जिले में चिर से दरिया बनाई जाती हैं।
मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अन्य चर्चित दरियों की यदि हम बात करें तो दोस्तों ज्यामितीय आकृति वाली दरियां या कालीन मंदसौर जिले में प्रसिद्ध हैं या वहां बनाए जाते हैं। भीलों द्वारा बनाई जाने वाली पुंजा दरी अलीराजपुर जिले में प्रसिद्ध है या अलीराजपुर जिले में इसको बनाया जाता है। प्रश्न क्रमांक 19, दोस्तों यह प्रश्न 2018-19 के परिप्रेक्ष्य में दिया गया है। अभी एग्जाम्स में यदि यह प्रश्न पूछा जाता है तो यह 2020-21 या 21-22 के परिप्रेक्ष्य में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश की आर्थिक समीक्षा 2018-19 के अनुसार वर्ष 2017-18 में मध्य प्रदेश के सकल मूल्य वर्धन अर्थात GVA gross value added में औद्योगिक क्षेत्र का योगदान कितना है? ऑप्शन नंबर सी 2017-18 में जीवीए का योगदान 24.14% था। एवं 20-21 में स्थिर मूल्यों पर यदि हम तीनों क्षेत्रों के योगदान की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र का योगदान है 36.82%, द्वितीयक क्षेत्र का योगदान है 25.62%, इसी प्रकार से तृतीयक क्षेत्र का योगदान है 37.56%। प्रश्न क्रमांक 20, पहली सदी ईसा पूर्व में निम्न में से कौन सा मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा वाणिज्यिक केंद्र था? तो दोस्तों उज्जैन, पहले हम इसको अवंती कहते थे। यह पहली सदी ईसा पूर्व में मध्य प्रदेश में व्यापारिक दृष्टि से, वाणिज्यिक दृष्टि से बहुत ही समृद्ध था। उस टाइम पे हम इसको अवंती के नाम से जानते थे। यहाँ चर्चा की जा रही है पहली सदी ईसा पूर्व से छठवीं सदी ईसा पूर्व के मध्य की। प्रश्न क्रमांक 21, वर्ष 2020 को औद्योगिक नीति एवं संवर्धन विभाग द्वारा जारी ease of doing business report के अनुसार मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। वर्तमान में भी दोस्तों चौथा ही चल रहा है। 2020 में आंध्र प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ था एंड एमपी चौथे स्थान पर था। प्रश्न क्रमांक 22, मध्य प्रदेश में भारत हैवी इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड अर्थात भेल कहाँ स्थित है? हम सब जानते हैं भोपाल में भेल स्थित है एवं इसकी स्थापना ब्रिटेन की सहायता से 1964 में की गई थी। 2013 में इसको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। प्रश्न क्रमांक 23, अविभाजित मध्य प्रदेश में भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? दोस्तों option number A Bhilai steel plant की स्थापना सोवियत संघ रूस के सहयोग से की गई थी। वर्तमान में यह छत्तीसगढ़ में शामिल है। इसकी स्थापना 2 मार्च 1955 को हुई थी दोस्तों।
इस क्रम में हम अब बात करेंगे प्रश्न क्रमांक 24 की। मध्य प्रदेश में नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड की प्रोडक्शन यूनिट कहाँ पर है? तो दोस्तों विजयपुरा, यह गुना जिले में स्थित है। यहाँ पर नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड की प्रोडक्शन यूनिट स्थित है और यह उन्नीस सौ अंठानवे में स्थापित की गई थी और यह नेशनल हाईवे 46 पर स्थित है। यदि आप कभी जाएं इस हाईवे से तो यहाँ आप देख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक 25, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर विश्व के सबसे बड़े ग्लोबल स्किल पार्क की आधारशिला रखी गई है? दोस्तों भोपाल में विश्व का सबसे बड़ा ग्लोबल स्किल पार्क बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश में सिंगापुर की तर्ज पर भोपाल शहर में 1548 करोड़ रुपए का skill park, global skill park की आधारशिला रखी गई है। इसकी शुरुआत दिसंबर 2022 से होगी, अर्थात अब से आपको लगभग छः महीने का और इंतजार करना होगा यदि सही तरीके से सारी चीज़ें हुई तो। प्रश्न क्रमांक 26, भिंड जिले में स्थापित विश्व स्तरीय अस्त्र उत्पादन इकाई पुंज लॉयड किस देश के सहयोग से स्थापित की गई? दोस्तों भिंड में स्थापित की गई है ये और इजराइल के सहयोग से स्थापित करी गई। अब हम चर्चा कर लेते हैं लघु शस्त्र निर्माण इकाई की। भिंड जिले में स्थित मालनपुर औद्योगिक क्षेत्र में लघु शस्त्र इकाई इजराइल देश के सहयोग से स्थापित की गई है। दोस्तों प्रश्न क्रमांक 27, किस जिले में एल्केलाइड कारखाना स्थापित किया गया है? Option number A. दोस्तों मुझे मध्य प्रदेश बोलने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम सब जानते हैं यह बुक मध्य प्रदेश के जीके से संबंधित MCQ की ही है। तो यदि यहाँ पर एल्केलाइड कारखाना पूछा गया है तो यह राजस्थान या महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश यहाँ से संबंधित तो नहीं ही पूछा गया होगा। तो एल्केलाइड कारखाना मध्य प्रदेश में नीमच जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश के नीमच जिले में अफीम एल्केलाइड वर्कर्स फैक्ट्री 1933 में स्थापित की गई थी। मध्य प्रदेश में अफीम उत्पादक जिलों में मंदसौर एवं नीमच शामिल हैं। प्रश्न क्रमांक 28, मध्य प्रदेश में I I S C O Stangen pipe and foundry company limited की स्थापना कब की गई? दोस्तों ऑप्शन नंबर सी वर्ष 1968 में। दोस्तों 1968 में ही हमने बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बारे में चर्चा की थी। मध्य प्रदेश की उज्जैन जिले में लोहे के पाइप बनाने से संबंधित I I S C O Indian Iron and Steel Company Limited की स्थापना 1968 में की गई थी। वर्तमान में इस कंपनी का विलय एस ए I L में कर दिया गया है। प्रश्न क्रमांक 29, मध्य प्रदेश के मंडीदीप में ऑप्टिकल फाइबर का कारखाना किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? दोस्तों जापान के सहयोग से हमने मंडीदीप में ऑप्टिकल फाइबर का कारखाना स्थापित किया है।
मध्य प्रदेश में रायसेन जिले के मंडीदीप औद्योगिक क्षेत्र में जापान के सहयोग से देश का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना स्थापित किया गया। नरेंद्र सिंह कृपानी को ऑप्टिकल फाइबर का पितामह कहा जाता है, जिनकी मृत्यु 2020 में हुई। प्रश्न क्रमांक 30, मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में स्थित NEPA Nepa मिल लिमिटेड क्या उत्पादन करता है? हम सब जानते हैं दोस्तों, नेपा मिल न्यूज़ प्रिंटिंग का उत्पादन करता है। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में नेपा नगर में 1948 में नेशनल न्यूज़ प्रिंट की नींव रखी गई। इसमें कार्य 1956 से प्रारंभ हुआ। यदि हम बात करें मध्य प्रदेश के अन्य कागज उद्योगों की तो सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। महीन पेपर कारखाना इंदौर में है एवं साधारण कागज कारखाना या ओरिएंट पेपर मिल अमलाई शहडोल में है। आपने देखा होगा ओरिएंट कंपनी की रीम्स आती है जिससे हम लोग फोटोकॉपी करते हैं या करवाते हैं। दोस्तों ओरिएंट पेपर मिल कहाँ स्थित है? डिस, डिस्क्रिप्शन में हमने देखा अमलाई शहडोल में स्थापित है। नेपा नगर क्यों प्रसिद्ध है? दोस्तों पहले ही बात की हमने, अखबारी कारखाने के लिए नेपा नगर प्रसिद्ध है। यह बुरहानपुर जिले में स्थित है। तो यहाँ भारत में अखबारी कागज बनाने वाला भारत सरकार का सार्वजनिक क्षेत्र का अग्रणी उपक्रम है सर, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का। प्रश्न क्रमांक 33, मध्य प्रदेश में नेपा नगर किसके लिए जाना जाता है? दोस्तों फिर वही बात, ऑप्शन नंबर सी, अखबारी कागज मिलें यहाँ पर हैं। मध्य प्रदेश में प्रतिभूति कागज कारखाना कहाँ स्थित है? दोस्तों हिंदी में पूछ लिया, सिक्योरिटी पेपर मिल का है ना, ऑप्शन नंबर सी होशंगाबाद में स्थित है और इसकी स्थापना हम पहले देख चुके हैं उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में की गई थी। प्रश्न क्रमांक 35, होशंगाबाद प्रतिभूति कागज कारखाना किस वर्ष स्थापित किया गया? देख चुके हैं उन्नीस सौ सड़सठ। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 1965 में, भेल के एक साल बाद यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड की स्थापना की गई थी और दोस्तों यह अमेरिका की कंपनी थी। भारत की राजधानी भोपाल में American company Union Carbide India Limited की स्थापना वर्ष 1965 में हुई एवं उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस कांड के बाद इसे बंद कर दिया गया। दोस्तों यहाँ पर मैं एक तथ्य को प्रश्न में भी फिर डिस्क्रिप्शन में भी दो दो बार इसलिए पढ़ता हूँ ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से याद हो पाएँ और अधिक लंबे समय तक आपको चीज़ें याद रहें। तो चलिए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक सैंतीस की। मध्य प्रदेश के पीथमपुर में, या पीथमपुर को हम किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों पीथमपुर को भारत का डेट्रॉइट कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है और यह पीथमपुर धार जिले में स्थित है।
डेट्राइट ऑटोमोबाइल उद्योग क्षेत्र यूएसए में स्थित है और इसी को बेस मानकर चूंकि यहाँ पर ऑटोमोबाइल क्षेत्र का विकास हुआ है तो इसी के आधार पर हमने पीथमपुर की तुलना भारत के डेट्राइट के रूप में की है। प्रश्न क्रमांक 38, मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रथम डीजल लोकोमोटिव संयंत्र स्थापित होने जा रहा है? तो दोस्तों सीहोर जिले में यह संयंत्र स्थापित होने जा रहा है। देखिए कहाँ जा रहा है। प्रश्न क्रमांक उनतालीस, मध्य प्रदेश के federation of Madhya Pradesh chambers of commerce and industry की स्थापना किस वर्ष की गई? ऑप्शन नंबर डी 1976 में इसकी स्थापना मध्य प्रदेश में की गई। मध्य प्रदेश में औद्योगिक संस्थानों के संगठन के रूप में federation of Madhya Pradesh chamber of commerce and industry की स्थापना वर्ष 1976 में की गई है। इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। प्रश्न क्रमांक 40, मध्य प्रदेश में कौन सा जिला पिथौरा पेंटिंग एवं मोतियों की गलसन माला के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है? Option number A Alirajpur. Alirajpur Madhya Pradesh के अलीराजपुर जिले के पिथौरा पेंटिंग्स एवं मोतियों की माला गलसन माला के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। अलीराजपुर जिले में या अलीराजपुर जिले की अन्य प्रमुख प्रसिद्ध वस्तुएं हैं पंजादरी, नूरजहां आम एवं नंदना प्रिंट। प्रश्न क्रमांक 41, मध्य प्रदेश में भौगोलिक संकेतक या जीआई टैग प्राप्त बाघ प्रिंट कहाँ तैयार की जाती है? ऑप्शन नंबर डी धार। दोस्तों अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख या सारे भौगोलिक संकेतक यहाँ दिए हुए हैं। किस वर्ष में जीआई टैग प्राप्त हुआ है, किन वस्तुओं को दिया गया है एवं किस क्षेत्र से संबंधित है। तो दोस्तों चंदेरी की साड़ी के लिए सबसे पहले वर्ष 2005-6 में जीआई टैग मिला और यह अशोकनगर से संबंधित है। चमड़े के खिलौनों को 2008-9 में जीआई टैग प्राप्त हुआ और यह इंदौर जिले में बनाए जाते हैं। बाघ प्रिंट को भी दोस्तों 2008-9 में जीआई टैग मिला और यह धार से संबंधित है। बेल मेटल, इसको भी 2008-9 में जीआई टैग प्राप्त हुआ और यह दतिया एवं टीकमगढ़ जिले से संबंधित है। वर्ष 2012-13 में महेश्वर की साड़ियों को जीआई टैग प्राप्त हुआ, ये खरगोन जिले से संबंधित है। रतलाम जिले के रतलामी सेव को 2014-15 में जीआई टैग प्राप्त हुआ। इसी प्रकार 14-15 में ही नागपुरी संतरे को जीआई टैग प्राप्त हुआ और यह महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश को संयुक्त रूप से मिला था। झाबुआ जिले के कड़कनाथ मुर्गे को वर्ष 2018-19 में जीआई टैग मिला एवं हाल ही में वर्ष 2021 में चिन्नौर चावल बालाघाट को जीआई टैग प्राप्त हुआ है।
प्रश्न क्रमांक इकतालीस, मध्य प्रदेश में कुल कितनी वस्तुओं अथवा उत्पादों को भौगोलिक संकेतक प्रदान किया जा चुका है? तो दोस्तों अभी तक कुल नौ वस्तुओं को भौगोलिक संकेतक प्राप्त हो चुका है। सबसे पहले दोस्तों चंदेरी की साड़ियों को मिला था 2005-6 में, एवं लेटेस्ट चिन्नौर चावल को मिला हुआ है 2021 में। यह अशोकनगर से संबंधित है चंदेरी की साड़ी, एवं चिन्नौर की चावल बालाघाट जिले से संबंधित है। प्रश्न क्रमांक 43, सितंबर 2021 में मध्य प्रदेश को भौगोलिक संकेतक किसके लिए प्राप्त हुआ? पहले ही बात कर ली, चिन्नौर चावल बालाघाट। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा शक्कर का कारखाना कहाँ स्थित है? दोस्तों बरलाई। मध्य प्रदेश में शक्कर उद्योग पर आधारित सबसे बड़ा कारखाना देवास जिले के बरलाई में स्थित है। इसका मुख्यालय दोस्तों इंदौर में है। प्रश्न क्रमांक 45, मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम सूती वस्त्र उद्योग पर आधारित प्रथम मिल बुरहानपुर जिले में कब स्थापित की गई? ऑप्शन नंबर ए, वर्ष 2006 में स्थापित की गई। यदि अन्य कपड़ा मिलों की हम बात करें, हीरा कपड़ा मिल उज्जैन में है, कल्याण कपड़ा मिल इंदौर में है। प्रश्न क्रमांक 46, मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम चीनी मिल की स्थापना किस जिले में की गई थी? ऑप्शन नंबर बी, रतलाम जिले में 1964 में मध्य प्रदेश में पहली चीनी मिल की स्थापना की गई थी। इसके अलावा अन्य चीनी मिलों की यदि हम बात करें तो भोपाल शुगर मिल सीहोर में है, बरलाई शुगर मिल देवास में है, जीवाजीराव शुगर मिल मंदसौर में है एवं सेठ गोविंद दास शुगर मिल उज्जैन में है। दोस्तों आप भोपाल शुगर मिल को याद रखिएगा, यह भोपाल के स्थान पर सीहोर जिले में स्थित है। भोपाल शुगर मिल कहाँ स्थित है? दोस्तों अभी हमने चर्चा की, सीहोर जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश हस्तशिल्प उत्पाद की पूरे भारत में बिक्री करने वाले विक्रय केंद्र का नाम क्या है? दोस्तों option number D, Mrignayani. Madhya Pradesh सरकार ने लघु उद्योगों के विकास के लिए मृगनयनी एम्पोरियम 1961 में स्थापित किए हैं ताकि लघु उद्योगों को बढ़ावा मिल सके। मृगनयनी एम्पोरियम को मध्य प्रदेश का प्रतिबिंब कहा जाता है। इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश का प्रतिबिंब किसे कहा जाता है? दोस्तों मृगनयनी एम्पोरियम को मध्य प्रदेश का प्रतिबिंब कहा जाता है। मध्य प्रदेश में मृगनयनी एम्पोरियम केंद्र कहाँ स्थित नहीं है? दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, सागर जिले में मध्य प्रदेश में मृगनयनी एम्पोरियम इन चार विकल्पों में से स्थित नहीं है।
मध्य प्रदेश में कुल छः मृगनयनी एम्पोरियम है, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा, उज्जैन। प्रश्न क्रमांक इक्यावन, मृगनयनी एम्पोरियम केंद्र मध्य प्रदेश के बाहर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों option number D, Delhi, Jaipur एवं कोलकाता तीनों जगह पर मध्य प्रदेश के बाहर भी मृगनयनी एम्पोरियम स्थित हैं। जयपुर, दिल्ली, कोलकाता, उदयपुर, रायपुर एवं भिलाई, इन छह स्थानों पर मृगनयनी एम्पोरियम मध्य प्रदेश के बाहर भी स्थित हैं। प्रश्न क्रमांक बावन, मालवा क्षेत्र का कौन सा जिला स्लेट पेंसिल कारखानों के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों मंदसौर जिला स्लेट पेंसिल कारखानों के लिए प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश खनिज उद्योग एवं जिलों की यदि हम बात करें तो स्लेट पेंसिल के लिए मंदसौर, हीरा उद्योग के लिए पन्ना छतरपुर, तांबा उद्योग के लिए बालाघाट, ग्रेफाइट उद्योग के लिए मंडीदीप एवं साइकिल उद्योग के लिए गुना। प्रश्न क्रमांक तिरपन, निम्नलिखित में से किस जिले में मध्य प्रदेश का सर्वप्रथम मेगा फूड पार्क स्थित या स्थापित किया गया? तो दोस्तों खरगोन जिले में मध्य प्रदेश का सबसे पहले फूड पार्क स्थापित किया गया था। इसका नाम था इंडस मेगा फूड पार्क। यह खरगोन जिले के निमरानी गांव में स्थापित किया गया था। अब हम चर्चा करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख फूड पार्कों की। दोस्तों मेगा फूड पार्क एवं अन्य food park. Mega food park Madhya Pradesh में तीन स्थान पर, इंडस फूड पार्क खरगोन में है, अवंतिका फूड पार्क देवास में है, जग्गा खेड़ी फूड पार्क मंदसौर में है। इसी प्रकार से अन्य फूड पार्कों में बबई होशंगाबाद में स्थित है, बोरेगांव छिंदवाड़ा में स्थित है, मनेरी मंडला में भी स्थित है, मालनपुर भिंड में स्थित है एवं बरौदी शिवपुरी में भी फूड पार्क स्थित है। मध्य प्रदेश में सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग की स्थापना कब की गई? ऑप्शन नंबर बी पाँच अप्रैल सन 2016 को सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम विभाग की स्थापना मध्य प्रदेश में की गई। इस विभाग का उद्देश्य प्रदेश में एमएसएमई का विकास और युवाओं को स्वरोजगार के माध्यम से रोजगार उपलब्ध कराना था, लेकिन ऐसा संभव होते दिखाई नहीं दे रहा है। बेरोजगारी दर मध्य प्रदेश में बहुत ऊंची है। प्रश्न क्रमांक पचपन, मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर सी वर्ष 1965 में मध्य प्रदेश में राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना हुई थी एवं इसका मुख्यालय राजधानी भोपाल में स्थित है। अब बात करते हैं प्रश्न क्रमांक छप्पन की। मध्य प्रदेश में रेलवे कोच कारखाना कहाँ स्थित है? Option number A Bhopal. Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल के निशातपुरा क्षेत्र में रेलवे कोच फैक्ट्री है, जहां रेल डिब्बों का निर्माण किया जाता है एवं इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। दोस्तों प्रश्न क्रमांक संतावन, ग्रेनाइट काटने एवं पॉलिश करने के उद्योग मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? Option number D Datia. Datia जिला ग्रेनाइट काटने एवं पॉलिश उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश में रेशम संचालनालय का गठन कब किया गया? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ चौरासी। इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। यह पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के अधीन कार्य करता है। मध्य प्रदेश में जिलेटिन बनाने का कारखाना कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए जबलपुर में। इसी क्रम में छाता उद्योग महू में है, माचिस उद्योग ग्वालियर में है एवं स्याही उद्योग छिंदवाड़ा में है। दोस्तों जिलेटिन जबलपुर में, जे से जे आप याद कर सकते हैं, J for gelatin and J for Jabalpur. Madhya Pradesh में छाता उद्योग कहाँ पर है? Option number A Mhow, description के सौजन्य से। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में औद्योगिक स्टाफ प्रदर्शन केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जर्मनी देश के सहयोग से मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में औद्योगिक स्टाफ प्रदर्शन केंद्र की स्थापना की गई है। प्रश्न क्रमांक बासठ, मध्य प्रदेश के वनों से प्राप्त तेंदू के पत्ता का उपयोग किस उद्योग में होता है? दोस्तों बीड़ी बनाने में तेंदू पत्ता का प्रयोग किया जाता है। तेंदू पत्ता का उपयोग बीड़ी उद्योग में किया जाता है। मध्य प्रदेश को तेंदू पत्ता राज्य भी हम कहते हैं। जबलपुर बीड़ी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न क्रमांक तिरसठ, मध्य प्रदेश के सर्वप्रथम बायोमेथेनेशन कारखाने का उद्घाटन कहाँ हुआ है? दोस्तों ऑप्शन नंबर सी भोपाल में बायोमेथेनेशन कारखाने का उद्घाटन सबसे पहले हुआ है मध्य प्रदेश में। एक करोड़ की लागत से भोपाल शहर में प्रदेश के प्रथम बायोमेथेनेशन प्लांट की आधारशिला दोस्तों 23 दिसंबर सन 2005 को रखी गई थी। इससे 50 क्यूबिक मीटर मीथेन गैस और 500 किलो खाद भी बनाया जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौसठ, मध्य प्रदेश में किस स्थान पर राष्ट्रीय उर्वरक उर्वरक limited H V J gas pipeline का पहला अंतर्देशीय गैस आधारित संयंत्र स्थापित किया गया है? दोस्तों ऑप्शन नंबर बी गुना जिले में यह संयंत्र स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश के गुना जिले में विजयपुर में स्थापित राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड ने हजीरा विजयपुरा जगदीशपुर गैस पाइपलाइन का पहला अंतर्देशीय गैस आधारित संयंत्र विजयपुर एवं भांडेर में स्थापित किया है। प्रश्न क्रमांक पैंसठ के पहले दोस्तों, यदि आपके लिए इन सारे वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल करने में या सही टिक करने में प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले आप हमारे द्वारा बनाए गए परीक्षाधाम पब्लिकेशन की ही MPGK की पुस्तक के सारे सोलह वीडियोस देख लें, या आपकी सुविधा के लिए हमने इन सारे सोलह वीडियोस को दो मास्टर वीडियो भाग एक एवं भाग दो में बदल दिया है। आप चाहें तो उन दोनों वीडियो को देखकर भी काम चला सकते हैं। उसके बाद आप इन सारे प्रश्नों को हल करें, जिससे आपके लिए आंसर करने में ज़्यादा आसानी होगी और अधिकतम प्रश्नों के उत्तर आप सही दे पाएंगे।
तो चलिए अब बात करते हैं प्रश्न क्रमांक पैंसठ की। मध्य प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग की स्थापना कब की गई? दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग की स्थापना वर्ष 1990 में की गई। एग्जैक्ट डेट की यदि हम बात करें तो 10 जनवरी 1990 को स्थापना की गई। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत एवं इसका मुख्यालय भी भोपाल राजधानी में स्थित है। प्रश्न क्रमांक छियासठ, मध्य प्रदेश में लेदर कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? Option number B Dewas. अब हम चर्चा करते हैं मध्य प्रदेश की औद्योगिक कॉम्प्लेक्सों की। लेदर कॉम्प्लेक्स देवास में है, इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स इंदौर में है, एग्रो या कृषि कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा में है, स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स सागर में है, फार्मा कॉम्प्लेक्स धार में है एवं ज्वेलरी कॉम्प्लेक्स इंदौर जिले में स्थित है। तो दोस्तों इंदौर में दो कॉम्प्लेक्स इलेक्ट्रॉनिक एवं ज्वेलरी स्थित है, हमें ध्यान रखनी ये चीज़ें। मध्य प्रदेश में एग्रो कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? दोस्तों डिस्क्रिप्शन के सौजन्य से छिंदवाड़ा जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक्स कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? दोस्तों इंदौर जिले में स्थित है। दोस्तों सभी प्रश्नों के आप उत्तर सुनने के साथ साथ डिस्क्रिप्शन को बड़े ही ध्यान से सुनें। मध्य प्रदेश की औद्योगिक कॉम्प्लेक्स को उनके जिलों के साथ सुमेलित करिए। दोस्तों हम बात कर चुके हैं ज्वेलरी कॉम्प्लेक्स इंदौर में है, लेदर कॉम्प्लेक्स देवास में है, कृषि कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा में है एवं स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स सागर जिले में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब है। प्रश्न क्रमांक सत्तर, मध्य प्रदेश में स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स कहाँ स्थित है? सागर जिले में स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना कहाँ है? दोस्तों उज्जैन में है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना उज्जैन जिले में वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में, अर्थात भोपाल गैस त्रासदी के एक साल पहले स्थापित किया गया, जबकि सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में स्थित है। दोस्तों यदि कारखाने की बात की जाए तो कारखाना उज्जैन में है एवं अनुसंधान केंद्र इंदौर में है। हमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। मध्य प्रदेश का कीटनाशक संयंत्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर सी बीना में स्थित है। सागर जिले के बीना में कीटनाशक संयंत्र स्थापित किया गया है। प्रश्न क्रमांक तिहत्तर, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में सबसे अधिक संख्या में आयुध कारखाने उपस्थित हैं? दोस्तों संस्कार राजधानी जबलपुर में सबसे ज़्यादा हथियारों के कारखाने मध्य प्रदेश में स्थित हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थापना उन्नीस सौ तैंतालीस चवालीस जबलपुर में स्थित है। दोस्तों गन गैरेज फैक्ट्री की स्थापना 1904 में जबलपुर में ही की गई। आयुध वाहन फैक्ट्री उन्नीस सौ उनहत्तर गांधी जी के सौ साल बाद जबलपुर में ही स्थापित है। ग्रे आयरन फाउंड्री की स्थापना भी दोस्तों 1955 में जब एसबीआई की स्थापना हुई थी उसी सन में जबलपुर में स्थापित की गई। तो दोस्तों ये चारों आयुध कारखाने जबलपुर में ही स्थित हैं। फिर से वही question, gun garage factory Jabalpur में स्थित है। आयुध वाहन निर्माणी कहाँ स्थित है? दोस्तों जबलपुर में स्थित है। भारत का आयुध केंद्र किसको कहा जाता है? दोस्तों जबलपुर को कहा जाता है। इन प्रश्नों को जल्दी जल्दी कर लेते हैं। देश में रक्षा शहर के नाम से कौन जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी जबलपुर को कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक आयुध कारखाने हैं, इसलिए यह देश का रक्षा शहर या आयुध केंद्र कहलाता है। दोस्तों प्रश्न क्रमांक 48, मध्य प्रदेश में पीलूखेड़ी औद्योगिक केंद्र किस जिले में स्थित है? दोस्तों पीलूखेड़ी राजगढ़ जिले में स्थित है। अब हम मध्य प्रदेश के केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए प्रमुख औद्योगिक केंद्रों की बात कर लेते हैं। दोस्तों पीलूखेड़ी राजगढ़ में है, पीथमपुर धार में है, पुरैना पन्ना में है, मालनपुर भिंड में है, मनेरी मंडला में है, मेघनगर झाबुआ में है एवं रेहटा बुरहानपुर में स्थित है। दोस्तों आप इस तरीके रेपटा या रेहटा बुरहानपुर में प्रस्तावित है। दोस्तों इस तरीके से शुरू के तीन को तो आप दोस्तों एम क्यू पी क्यू से याद कर सकते हैं। तीन के नाम एम से मालनपुर, मनेरी और मेघनगर। तीन के नाम पी से आते हैं, पीलूखेड़ी, पीथमपुर एवं पुरैना। चौथा रेहटा अभी प्रस्तावित है। तो वर्तमान में जो छह हैं उनके नाम इस तरीके से आप M M M P P P करके याद कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक नवासी उन्यासी की। मध्य प्रदेश में कोका कोला प्लांट कहाँ स्थित है? Option number A Pilukhedi. Madhya Pradesh में कोका कोला प्लांट राजगढ़ जिले के पीलूखेड़ी में स्थित है, जबकि Coca Cola bottling plant Hoshangabad जिले में स्थित है। तो दोस्तों यहाँ पर फिर कंफ्यूजन हो सकता है कि कोका कोला प्लांट की बात की जाए तो वह पीलूखेड़ी में है, और यदि कोका कोला बॉटलिंग प्लांट की बात की जाए तो होशंगाबाद जिले में स्थित है। दोस्तों पीलूखेड़ी राजगढ़ में है और होशंगाबाद अपने आप में एक जिला है। प्रश्न क्रमांक 80, मध्य प्रदेश में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग विकास अधिनियम कब प्रभावशील हुआ? ऑप्शन नंबर सी 2 अक्टूबर 2005। आपको ऐसे प्रश्नों का सीधा रट्टा मारना है। मध्य प्रदेश में कटनी जिला किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। विंध्याचल पर्वत श्रेणी से बढ़िया बढ़िया मात्रा में, काफ़ी मात्रा में चूना पत्थर आता है, इसलिए यहाँ पर सीमेंट उद्योग का विकास हो गया है। अब आप कहेंगे कि चूना पत्थर को दूसरी जगह शिफ्ट करके हम कहीं और भी इसका विकास कर सकते थे, लेकिन दोस्तों चूना पत्थर काफ़ी भारी होता है, इसलिए उसका ट्रांसपोर्ट उतना आसान नहीं होता। इसलिए जिस स्थान पर चूना पत्थर खोदा जाता है या निकाला जाता है उसी स्थान पर सीमेंट उद्योगों की स्थापना की जाती है। अब हम बात कर लेते हैं चूना नगरी कटनी की।
कटनी सीमेंट उद्योग एवं मार्बल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। कटनी को चूना नगरी के नाम से जानते हैं। कटनी जिले का सलीमाबाद नगर स्टोन पार्क के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों, पेड़ों के पार्क की हमने बात की थी, यहाँ पर स्टोन पार्क की भी बात की जा रही है। सरसों की सबसे बड़ी ऑयल मिल कहाँ स्थित है? दोस्तों, मुरैना में सरसों की सबसे बड़ी ऑयल मिल स्थित है। मध्य प्रदेश में तेल उद्योग की यदि हम चर्चा करें तो सरसों की सबसे बड़ी ऑयल मिल मुरैना में स्थित है। बीना तेल रिफाइनरी ओमान की सहायता से आगासौद गांव में स्थापित की गई। महाकौशल सोया प्लांट जबलपुर में स्थापित है। एसीसी सीमेंट फैक्ट्री कहाँ पर है दोस्तों? Option number D, ACC cement factory Katni में स्थित है। नीमच सीमेंट फैक्ट्री दोस्तों आपको याद रखना है, नीमच सीमेंट फैक्ट्री नीमच जिले के नाम पर है, लेकिन यह मंदसौर जिले में स्थित है। दोस्तों जेपी सीमेंट फैक्ट्री सतना रीवा में स्थित है। बिरला सीमेंट सतना में है एवं डायमंड सीमेंट फैक्ट्री दमोह में स्थित है। मध्य प्रदेश में कत्था बनाने का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए बानमौर में स्थित है। मध्य प्रदेश में कत्था की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कत्था बनाने का कारखाना बानमौर में स्थित है और ये बानमौर मुरैना जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश में खैर के वृक्ष पाए जाते हैं, अतः यहाँ पर कत्था उद्योग मुरैना, शिवपुरी एवं ग्वालियर में स्थित है। प्रश्न क्रमांक पचासी, मध्य प्रदेश में लाख बनाने का सरकारी कारखाना दोस्तों उमरिया में स्थित है। लाख का उपयोग चूड़ी उद्योग में किया जाता है। कीट लाख कीट संरक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यह जबलपुर जिले में स्थित है। यहाँ भी कंफ्यूजिंग पॉइंट है, लाख बनाने का सरकारी कारखाना यह उमरिया में है तथा लाख कीट संरक्षण केंद्र जबलपुर जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश लाख कीट, जिसका नाम लैसीफर लक्का है, संरक्षण केंद्र जबलपुर में स्थापित है। प्रश्न क्रमांक सतासी, एशिया का सबसे लंबा हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों ऑप्शन नंबर वो भारत का डेट्रॉइट पीथमपुर में स्थित है। 2021 में धार जिले के पीथमपुर में एशिया का सबसे लंबा हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक शुरू हुआ है। प्रश्न क्रमांक अठासी की हम बात करते हैं। प्लास्टिक से डीजल बनाने का पहला कारखाना मध्य प्रदेश के किस स्थान पर स्थापित किया जाना प्रस्तावित है? Option number D, Jambar Bagri Vidisha में प्लास्टिक से डीजल बनाए जाने का कारखाना प्रस्तावित है। आशा करते हैं जल्द ही यह कारखाना वहां पर स्थापित होकर अपना काम चालू करे। प्लास्टिक से डीजल बनाने का पहला कारखाना मध्य प्रदेश के विदिशा जिले के जम्बार बागरी में लगाया जाना प्रस्तावित है। प्रश्न क्रमांक नवासी, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से क्या कुटीर उद्योग के अंतर्गत नहीं आता? दोस्तों यह लॉजिकल क्वेश्चन है, आप कॉमन सेंस के आधार पर इसका आंसर लगा सकते हैं। तो दोस्तों जूते बनाना कुटीर उद्योग के अंतर्गत नहीं आता। दोस्तों कुटीर उद्योग क्या होते हैं? इनके अंतर्गत कुशल कारीगर द्वारा अपने हाथों के माध्यम से वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, ना कि मशीनों के माध्यम से। कुटीर उद्योग के अंतर्गत पत्थर पर नक्काशी, खिलौना बनाना, हथकरघा आदि शामिल होते हैं। जूते चप्पल बनाना कुटीर उद्योग के अंतर्गत शामिल नहीं होता। दोस्तों इसमें मशीनों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए जूता चप्पल बनाने को हम कुटीर उद्योग में शामिल नहीं करते। मध्य प्रदेश के कौन से जिले में अधिकतम उद्योग घनत्व है? तो दोस्तों option number A Indore. Madhya Pradesh में डाबर प्लांट कहाँ स्थित है? मक्सी शाजापुर जिले में डाबर प्लांट स्थापित है या स्थित है। मध्य प्रदेश वस्त्र उद्योग निगम की स्थापना कब हुई? 1970। मध्य प्रदेश खादी ग्राम उद्योग निगम की स्थापना 1960 में भोपाल में। लघु उद्योग निगम की स्थापना 1961 में भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य उद्योग विकास निगम की स्थापना 1965 में भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य उद्योग निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में भोपाल में। मध्य प्रदेश वस्त्र उद्योग निगम की स्थापना 1970 में इंदौर में एवं मध्य प्रदेश निर्यात निगम की स्थापना 1977 में भोपाल में की गई। अब हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक तिरानवे की। मध्य प्रदेश राज्य उद्योग निगम की स्थापना कब की गई? दोस्तों डिस्क्रिप्शन में हमने देख लिया है, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में मध्य प्रदेश में राज्य उद्योग निगम की स्थापना की गई। प्रश्न क्रमांक चौरानवे, मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर सी 1965। मध्य प्रदेश में कैमूर किस लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों कैमूर सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और कैमूर कटनी जिले के अंतर्गत आता है। विंध्याचल पर्वत में चूना पत्थर की असीम संभावना होने के कारण इसके आसपास के सारे क्षेत्र जैसे कि कैमूर, कटनी, सतना, दमोह और रीवा आदि क्षेत्र में सीमेंट उद्योग अधिक विकसित हुए हैं। मध्य प्रदेश एग्रो मोरारजी फर्टिलाइजर्स कहाँ स्थित है? दोस्तों होशंगाबाद जिले में मध्य प्रदेश एग्रो मोरारजी फर्टिलाइजर्स स्थित है और यह होशंगाबाद के अंदर भी रसलपुर में मध्य प्रदेश का यह संस्थान स्थित है। यह दानेदार मिश्रित खाद्य संयंत्र है। अब हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक संतानवे की। मध्य प्रदेश में कौन सा शहर औद्योगिक रूप से विकसित शहरों में नहीं आता? तो दोस्तों सागर जिले को हम औद्योगिक रूप से विकसित शहर नहीं मानते।
सागर औद्योगिक रूप से विकसित शहर नहीं है, जबकि भोपाल, इंदौर, जबलपुर औद्योगिक रूप से विकसित शहरों की श्रेणी में शामिल किए जाते हैं। अब हम जिलों का औद्योगिक वर्गीकरण कर लेते हैं। विकसित जिलों में तीन जिले, भोपाल, इंदौर, जबलपुर। अविकसित जिलों की भी हमने तीन श्रेणियां बनाई हैं, श्रेणी ए, बी एवं सी। तो ए में सतना, देवास एवं कटनी शामिल है, बी में होशंगाबाद एवं सी में बाकी बचे हुए जिले शामिल हैं। प्रश्न क्रमांक अंठानवे, औद्योगिक विकास की दृष्टि से मध्य प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, औद्योगिक विकास की दृष्टि से हमने मध्य प्रदेश को दो भागों में बांटा है, विकसित जिले एवं अविकसित जिले। हमने पिछले डिस्क्रिप्शन में ये बात देखी है। ग्रेसिम इंडस्ट्री कहाँ है? Option number B Nagda, Ujjain में ग्रेसिम इंडस्ट्री स्थित है। उज्जैन के नागदा जिले में आदित्य बिरला ग्रुप द्वारा स्थापित ग्रेसिम इंडस्ट्री की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई थी। राज्य सरकार द्वारा स्थापित किरनापुर औद्योगिक केंद्र किस जिले में स्थापित है? तो दोस्तों किरनापुर औद्योगिक केंद्र बालाघाट जिले में स्थापित है। अब हम बात करते हैं राज्य सरकार द्वारा स्थापित अन्य औद्योगिक केंद्रों की। दोस्तों इसकी कुछ क्वेश्चंस पहले हमने केंद्र सरकार द्वारा स्थापित औद्योगिक केंद्रों की बात करी थी, जिसमें हमने ट्रिक देखी थी एम थ्री पी थ्री। इसी प्रकार से राज्य सरकार द्वारा स्थापित प्रमुख औद्योगिक केंद्रों की हम चर्चा करते हैं। किरनापुर बालाघाट में है, बोरेगांव छिंदवाड़ा में है, सिद्धगवां सागर में है, चैनपुरा गुना, प्रतापगढ़ निवाड़ी, चंद्रपुरा छतरपुर, बगसपुरा नरसिंहपुर एवं अंत में मक्सी शाजापुर। प्रश्न क्रमांक एक सौ एक, बोरेगांव जहां रेमंड कपड़ा फैक्ट्री स्थित है किस जिले के अंतर्गत आता है? दोस्तों ऑप्शन नंबर ए छिंदवाड़ा। प्रश्न क्रमांक एक सौ दो, सुमेलित करना है। एक तरफ कॉम्प्लेक्स दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनका स्थान दिया गया है। दोस्तों लेदर कॉम्प्लेक्स हम देवास में देख चुके हैं, कृषि कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा, स्टील कॉम्प्लेक्स सागर एवं इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स इंदौर। तो दोस्तों हम ऑप्शन मिलाते हैं, पहले का चार, दूसरे विकल्प का देवास तीन, स्टील कारखाना सागर, तीसरे का ए, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर है। कृषि complex Chhindwara, leather complex Dewas, steel complex Sagar एवं इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स इंदौर। तो दोस्तों इस प्रकार से यह वीडियो समाप्त होता है। परीक्षाधाम पब्लिकेशन की ये वाली पुस्तक, यह प्रथम संस्करण है। दोस्तों दूसरा संस्करण या द्वितीय एडिशन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। इसके लिए हमने सोलह वीडियोस बनाए हैं। आप चाहें तो एक एक करके इन सारे वीडियोस को देख सकते हैं, या फिर आपकी सुविधा के लिए हमने इन 16 वीडियोस को दो भागों में मास्टर वीडियो के नाम से भाग एक एवं भाग दो में बांट दिया है। आप चाहें तो दो बार में सारे 16 लेक्चर्स को एक साथ देख सकते हैं। और यदि आपको हमारे द्वारा बनाए जाने वाले वीडियोस पसंद आते हैं तो कृपया कर इन वीडियोस को लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों तक जिनको इन वीडियोस की आवश्यकता है, जो किसी न किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे आने वाले समय में हम कोई वीडियोस बनाते हैं तो उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो पाए। धन्यवाद।